नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मोर पंख को इस जगह रखने से लोग बन जाते हैं करोड़पति, धन को आकर्षित करता है। दोस्तों, क्या आपने जानी है मोर पंख की ये 20 खूबियाँ? जानोगे तो घर लाए बिना नहीं रह पाओगे। दोस्तों, पौराणिक कथाओं में मोर पंख का विशेष महत्व है। मोर पंख को भगवान श्री कृष्ण के मुकुट पर स्थान मिला है। वहीं इंद्रदेव भी मोर पंख के सिंहासन पर ही बैठते थे। उस समय में महर्षियों के द्वारा लिखने के लिए भी मोर पंख का ही इस्तेमाल किया जाता था और इसी कारण समस्त शास्त्रों, ग्रंथों, वास्तु और ज्योतिष शास्त्र में भी मोर पंख को अहम स्थान दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इसके 20 अद्भुत चमत्कारिक लाभ बताने जा रहे हैं जो शायद ही आपको पता होगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और यदि पहली बार आए चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, नंबर वन, जो व्यक्ति अपने घर में दो मोर पंख रखता है उसे के घर में, उस व्यक्ति के घर में कभी कोई अलग नहीं होता। घर में मोर पंख रखने से घर परिवार एकत्र रहता है और खुशहाली छाई रहती है। नंबर दो, जो व्यक्ति हमेशा अपने पास मोर पंख रखता है उस व्यक्ति पर कभी कोई अमंगल हो ही नहीं सकता या मंगल मटराता ही नहीं है, सदैव किसी बड़ी दुर्घटना से बचा रहता है। नंबर तीन, मोर पंख को अपने घर में हमेशा रखने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। नंबर चार, अगर आपको आपका बच्चा ठीक से पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहा है या पढ़ाई में कमज़ोर है तो उसको पढ़ाई में बेहतर करने के लिए आप उसके स्कूल वाले बैग में एक मोर पंख रख दें या मोर पंख के कुछ टुकड़े रख दें, आपका बच्चा बुद्धिमान हो जाएगा और पढ़ाई लिखाई करना शुरू कर देगा और रिजल्ट में भी अच्छे उत्तीर्ण के साथ अंक प्राप्त करेगा। नंबर पाँच, अपनी जेब या डायरी पर मोर पंख रखने से राहु दोष भी प्रभावित नहीं करता, राहु दूर हो जाता है या राहु के दोष से आपको मुक्ति मिलती है। नंबर छः, मोर का सबसे प्रिय आहार सांप है, इसलिए सांप मोर से भय रखता है, खाता है और ऐसी जगह नहीं जाते जहां पर मोर पंख दिखाई देता है। अगर आपको भी सांपों से डर लगता है, भय लगता है तो अपने पास एक मोर पंख सदैव रखें, या पर्स में या फिर जेब में। नंबर सात, कभी-कभी मोरपंख को सिर पर धारण करने से विद्या लाभ होता है। नंबर आठ, घर का मुख्य द्वार यदि वास्तु के विरुद्ध है तो द्वार पर तीन मोरपंख स्थापित करें। मोरपंख के नीचे भगवान गणेश का चित्र या छोटी प्रतिमा स्थापित करने से वास्तु दोष दूर हो जाता है। नंबर नौ, यदि जीवन में अचानक ढेर सारे कष्ट या फिर विपत्तियां आ जाए तो घर या बेडरूम में अग्निकोण से मोरपंख लगाना चाहिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
और माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बरसेगी। नंबर दस, पति पत्नी में अक्सर लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। अगर ऐसा है तो अपने घर पर दो मोर पंख लग जाए तो अब उन्हें अपने शादी वाले एल्बम में भी आप छुपा कर रख सकते हैं। लड़ाई झगड़े से बचे रहेंगे और पति पत्नी में प्रेम बढ़ेगा। भगवान श्री कृष्ण और माता लक्ष्मी की कृपा सदैव बरसेगी। नंबर ग्यारह, मोरपंख को रात के वक्त बाहर आँगन में रख दे। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है, सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है। नंबर बारह, मोरपंख को हमेशा अपने पास रखने से वो व्यक्ति कभी असफल हो ही नहीं सकता, सफलता की बुलंदियों को छूता ही चला जाता है। नंबर तेरह, मोरपंख को सिरहाने में रखकर सोने से कभी डरावने सपने आ ही नहीं सकते, सुबह आपका अच्छा जाता है। नंबर चौदह, मोरपंख को कभी भी नीचे न फेंके, अपने पैरों से न कुचले, नहीं तो तरक्की रुक जाती है। मोरपंख को नीचे फेंकना मतलब भगवान श्री कृष्ण का अपमान करने के बराबर है, क्योंकि मोरपंख भगवान श्री कृष्ण को अत्यधिक प्रिय है और वो अपने सदैव सिरहाने यानी कि सर पर धारण करते हैं। नंबर पंद्रह, कोई आपको अगर अनजाने में एक मोर पंख दे देता है तो आपके जीवन की सारी सफलता के सारे रास्ते खुल जाते हैं और करोड़पति बनने के रास्ते क्लियर हो जाते हैं, आसान हो जाते हैं। नंबर सोलह, मोर पंख तोड़ने के बाद भी जीवित रहता है। ये हम नहीं, ये पुरानी मान्यताओं का कहना है, तभी तो इसका असर दिखता है और लोग बन जाते हैं जल्द करोड़पति। नंबर सत्रह, मोरपंख को आप किसी शुभ मुहूर्त पर ही खरीदें, जैसे कि अभिजीत मुहूर्त पे या फिर कोई शुभ दिन, जैसे कि कोई बड़ा त्यौहार हो या फिर कोई अच्छा अमृत सिद्ध योग, सर्वाधिक सिद्ध योग, फिर आपको अभिजीत मुहूर्त में खरीदें। आप अपने जीवन को सफल बना सकते हैं ऐसा करने से। नंबर अठारह, घर के दक्षिण मुखी कोने में मोरपंख लगाने से भी घर में ढेर सारी बरकत होती है। माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है, धन की कमी बिल्कुल भी नहीं महसूस होती है। माँ लक्ष्मी आपके घर की ओर आकर्षित होती हैं। नंबर उन्नीस, मोरपंख को खरीदते वक्त ये ध्यान रखें कि मोरपंख टूटा फूटा बिल्कुल ना हो। मोरपंख किसी भी तरह से टूटा फूटा ना हो, नहीं तो दिक्कतें आती है, ये अशुभ माना जाता है। मोरपंख सही खरीदें, न कि गलत। नंबर बीस, मोरपंख को घर में लाते वक्त एक बार भगवान श्री कृष्ण का नाम जरूर लें और माता लक्ष्मी का स्मरण करें। ऐसा करने से घर में सफलता मिलती है और सभी कार्य आपके समय पर पूरे होने लगते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।